हलो एव्रिवन जिया ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है मैं आई हूँ चिल्डर्ण पार्क में आपको दिखाऊंगे कि यहाँ पर क्या कुछ है खास तो गाइस हम लोग बोरमादी में है और यहाँ चिल्डर्ण पार्क जो है हमारा बोराबादी पे है और सबसे पहले हम सहीत संकल चिल्डर्ण पार्क आ जाएगे और हम टिकेट को पर्चिस करेगे क्योंकि आपको पार्क में इंट्री करना है तो आपको टिकेट पर्चिस करने पड़ेगे उसके बाद हम अद्दर इन करते हैं पार्क में इन करने के बाद हम देखेगे कि काफी खुबसूरत पार्क है या क्योंकि इसमें इसने सारे फॉंटेन हैं बच्चों के लिए भी तरह तरह के जूले हैं और पार्क की खासियत है कि यहाँ पर म्यूजिक, लाइव इविट और बहुत सारे अक्टिविटीज देखने को मिलते हैं नाइट में तरह तरह के लाइटिंग का डेकुलेशिट होता है पार्क के अंदर इसमें लोग जीम के लिए भी आते हैं सुबा मॉर्निक वाक के लिए भी इस पार्क के लिए बैटर होता है बच्चों के लिए भी संडे के लिए फंडे के लिए इंपॉर्टेंट होता है तो उसके लिए पार्क बहुत ही बेस्ट है सुपर्ब है और हम देखेंगे कि पार्क में हर इवनिंग में काफी ज़्यादा भीड़ो देखने को मिलती है और एक सुकून सा मिलता है इस फॉन निन को देख के भी और यहाँ पर सूट भी होते हैं लोग तरह तरह के रिल्स बनाने के लिए भी इस पार्क का यूज करते हैं और यह काफी ज़्यादा गिरिनरी है आप देख सकते हैं पार्क का जो द्रिश है काफी मनमोहक है मैं हमेशा इस पार्क पर आती हूँ तो मैंने सोचा एक वीडियो आपके लिए में सेर कर दूँ तो इस पार्क में आप कपल्स के लिए भी पॉफेक्ट है क्योंकि काफी ज़्यादा रोमेंटिक पार्क है ये और यह मुराबादी में है और क्योंकि मुराबादी अगर आप आते हैं तो यहाँ विजट जरूर करें उसके अलावा पार्क के अंदर भी आपको खाने की पूरी सुविधा दी गई है यहाँ पर रेस्टरेंट है जिसमें आप अपने 24 के एकॉर्डिंग फूड का मज़ा ले सकते हैं काफी का मज़ा ले सकते हैं और नियू येर पार्टी आप कर सकते हैं बहुत रे पार्टी सेलिबरेट कर सकते हैं कोई भी लाइब कंसेट इवेंट होता है तो उसमें भी आप इस पार्क का यूज कर सकते हैं और ये मौराबादी में है और मैं चाहूँगी कि एक पर आप जरूर आए और इस पार्क में विजिट करें आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तब बाई दोस्तों फिर मिलते हैं एक्स्ट वीडियो में